एक बड़ी खबर बक्सर से आती है, जहां पर बक्सर के SP बताते हैं कि Bhojpuri Singer की गिरफ्तारी हुई है और गिरफ्तारी क्यों हुई है तो उसने अश्लील गाना गाया था। अब खबर सुनकर आपको लगेगा कि वाकई में अगर प्रशासन इसी प्रकार से कार्रवाई करे, अगर प्रशासन को शिकायत मिले और प्रशासन इन गायकों को पकड़े तो फिर भोजपुरी जो म्यूजिक इंडस्ट्री है वो सुधर जाएगा, उसका कायाकल्प हो सकता है। आपको हम बताएंगे कि शिल्पी राज की तरफ से एक मामला दर्ज कराया गया था। शिल्पी राज ने बक्सर जिले से ताल्लुक रखने वाले एक सिंगर के खिलाफ एफआईआर कराया था। एफआईआर इसलिए कराया था क्योंकि वो बक्सर का सिंगर शिल्पी राज के नाम के साथ गंदा गंदा अश्लील गाना गा रहा था। और हमको आपको पता है कि भोजपुरी में इस प्रकार का एक ट्रेंड चल रहा है कि आप किसी का भी नाम लेकर कुछ भी गाइए, लेकिन आपके ऊपर कुछ नहीं होता है। लेकिन कुछ दिन पहले ही पुलिस मुख्यालय की तरफ से आदेश और उसके बाद से बक्सर के SP खुद कार्रवाई करते हैं, खुद आकर कहते हैं कि कुछ ऐसा कीजिएगा तो आपके ऊपर भी कार्रवाई होगी। तो इसका अपने आप में बड़ा मतलब है। आगे हम आपको पूरी खबर बताएंगे, बताएंगे कि जिस सिंगर की गिरफ्तारी हुई है आखिरकार उसने असल में किया क्या था। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि आखिरकार शिल्पी राज ने एफआईआर दर्ज क्यों कराई थी। तो आपको YouTube पर या सोशल मीडिया पर ऐसे कई सारे गाने मिल जाएंगे जिसमें भोजपुरी का कोई दूसरा सिंगर किसी एक सिंगर का नाम लेकर फोटो लगाकर अश्लील गाना गाता है, उसको गाली देता है, उसके घर के बारे में, खानदान के बारे में, उसके चरित्र के बारे में गंदी गंदी बातें करता है। और इसी प्रकार का एक मामला बक्सर से आया जहां पर एक सिंगर जिसकी उम्र कही जा रही है कि 20 साल के आसपास है, वह शिल्पी राज का नाम लेकर गाना गाता है। शिल्पी राज के बारे में हम सब जानते हैं, शिल्पी राज भोजपुरी की सिंगर है और भोजपुरी म्यूजिक इंडस्ट्री में कम समय में बड़ा नाम एक बना चुकी है शिल्पी राज। और मौजूदा समय की बात करें तो Youtube के ट्रेंडिंग सेक्शन में शिल्पी राज का कोई ना कोई गाना हमेशा मौजूद रहता ही रहता है। और उसी शिल्पी राज की तरफ से बक्सर के उस गायक के ऊपर एफआईआर कराई गई। इसके बाद से बक्सर के जो SP हैं, बक्सर की जो पुलिस है, वो जांच पड़ताल करती है और तब पता चलता है कि वाकई में उस सिंगर ने शिल्पी राज का नाम लेकर, शिल्पी राज का फोटो लगाकर, शिल्पी राज के चरित्र के बारे में, शिल्पी राज के खानदान के बारे में, घर के बारे में गलत बातें गाया है, गलत बातों को उसने दिखाया है। और इसके बाद से जो बक्सर के SP हैं मनीष कुमार, उनकी तरफ से कार्रवाई कर दी गई।
अब बक्सर के SP जो हैं वो उस सिंगर को गिरफ्तार करवाते हैं। गिरफ्तार करवाने के बाद SP साहब यह भी कहते हैं कि अगर कोई भी अश्लील गाना बजेगा, अगर कोई भी अश्लील गाना इस प्रकार का गाकर सोशल मीडिया पर डालेगा तो वो गिरफ्तार होगा, उसको पकड़ा जाएगा। और अपने आप में यह बड़ी खबर इसलिए है क्योंकि इस समय एक ट्रेंड चल रहा है कि आप किसी दूसरे जाति को गाली दे दीजिए और अपने जाति को शेर बताते हुए गाना गा दीजिए, आप किसी दूसरे गायक का नाम लेकर उसको गाली दे दीजिए और आपका गाना वायरल हो जाएगा। किसी गायक की बेटी के बारे में, उसकी पत्नी के बारे में कुछ भी गा दीजिए, गाना वायरल हो जाएगा। लेकिन अब जब बक्सर के SP खुद कार्रवाई कर रहे हैं तब लगता है कि वाकई में अब आने, आने आगे आने वाले समय में सुधार होगा। और सुधार की बात इसलिए चल रही है क्योंकि भोजपुरी इंडस्ट्री में गाली देकर अश्लील गाकर के गाना बनाना एक प्रकार का ट्रेंड बन चुका है। फिलहाल शिल्पी राज एफआईआर दर्ज कराती हैं। अहमद राजा नाम का बताया जा रहा है कि एक गायक होता है जिसने शिल्पी राज के बारे में अभद्र भाषा का इस्तेमाल करते हुए गाना गाया था और उसके बाद से वह गायक अब गिरफ्तार हो चुका है। बाकी सवाल आपके मन में भी आ रहा होगा कि तमाम गायक हैं भोजपुरी के जो अश्लील गाना गा रहे हैं, जाति के नाम पर गा रहे हैं, हिंदू के देवी देवताओं का नाम लेकर के अश्लील गाना गा रहे हैं, तो उनके ऊपर कार्रवाई कब तक होगी? तो हम बस यह उम्मीद कर सकते हैं कि एक सिंगर के ऊपर कार्रवाई हुई है। कोई एक सिंगर जो है एफआईआर दर्ज कराता है दूसरे सिंगर पर क्योंकि वो अश्लील बातें उसके बारे में गा रहा था, तो उसके ऊपर कार्रवाई होती है। तो उम्मीद है कि आगे कार्रवाई भी होगी। और बक्सर के डीएम के बारे में कहा जा रहा है कि डीएम ने कुछ दिन पहले ही पत्र जारी करते हुए आदेश दिया था कि आपको शादी विवाह में भी अश्लील गाना नहीं बजाना है, होली वगैरह में किसी भी त्योहार पर अश्लील गाना नहीं बजाना है, अगर अश्लील गाना बजेगा तब आपको पकड़ लिया जाएगा। फिलहाल यह पहली कार्रवाई आप कह सकते हैं कि जो आदेश जारी हुआ है उसके बाद से हुई है। अब आगे देखते रहिए कि क्या कुछ होता है। जो भी तमाम जानकारी, जो भी नया अपडेट इससे जुड़ा हुआ आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में कि भोजपुरी में जो एक ट्रेंड चल रहा है कि कोई भी आता है किसी का नाम लेकर उसकी मां बहन को गाली देकर गाना गाता है और गाना सोशल मीडिया पर वायरल होता है, उसके ऊपर कैसे लगाम लगेगी, उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। तमाम जानकारी हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप जनता जंक्शन के साथ आगे भी जुड़े रहिए। कैमरे पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।